वेलकम बैक, इस वीडियो की डिमांड बहुत जादा थी कि Realme UI 5.0 Android 14 का अपडेट Realme के किर किन फोंस में देखने को मिलेगा, क्योंकि Oppo ने अल्रेडी ColorOS 14 Android 14 की जो टेस्टिंग है वो इंडिया में स्टार्ट कर दिया है और काफी सारे फोंस के अंदर अपडेट्स देखने क मिल भी गए हैं, लेकिन Realme के किसी भी फों में आपको इंडिया में जो अल्फा टेस्टिंग है और उसके जो अपडेट्स है वो अभी तक देखने को नहीं मिले हैं, तो आपके जो भी कन्फ्यूजन है Realme UI 5.0 के रिगार्डिंग वो आज की वीडियो में क्लेर करूंगा, और पूरी लिस्ट आपको बताने वाला होगी Realme UI 5.0, Android 14 का अपडेट, Realme के किन-किन फोंज में देखने को मिलेगा, तो वीडियो तो इंटरस्टिंग होगी, लेकिन आपका एक काम अभी तक रहा गया, अगर आपने चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब लोग क्या होगा, अपडेट वर्जन क्या होगा, तो अप्लाई करने के लिए आप लोगो जो ट्राइल वर्जन की एप्लिकेशन की फॉर्म आते हैं, इनको सबसे वेले आप लोगों ने अप्लाई करके समिट कर देना है, समिट करने के बाद आपकी एप्लिकेशन जाएगा एंड अपडेट लॉग के अंदर सिर्फ इतना मेंशन किया है कि आपको एंडूइड 14 का जो डीटा अपडेट है वो देखने को मिला है इसके जो फोन की ओबर और परफॉर्मेंस है इसको इंप्रूब किया है सिक्योर्टी प्रैप्सी को प्रोटक्त किया है और जो तरीके से करना एंड इस तरीके से आप लों और सिर्फ निवाइफ 150 का जो अप्डेट पेज वह मिलेगा वहCool अब hybrid we फ़ाइ5 पाइफंट कि अपडेट युस्ट लिस्ट के भारे में बात करें तो रियल्मी इवाइफ 50 जो अपडेट लिस्ट है, इसके अंदर सबसे पहले जो Realme की GT Series है, इसमें अपडेट देखने को मिलेगा, तो Realme की GT Series के अंदर Realme GT 5, Realme GT 5 240W, Realme GT Neo 5, Realme GT 3, Realme GT 2 Pro, Realme GT 2, Realme GT Neo 3, Realme GT Neo 3T, इन सम्में आप लोगों को जो अपडेट है, Realme Wi-Fi 500 का, वो officially Realme release करेगा, अब Realme की इसके अंदर आप लोगों को जो अपडेट है, Realme Wi-Fi 500 का, वो Realme release करेगा, Realme की नमबर से इसकी बात करें, तो नमबर से इसके अंदर Realme 11 Pro Plus, Realme 11 Pro 5G, Realme 11 X 5G, Realme 11 5G, Realme 11 4G, Realme 10 Pro Plus 5G, Realme 10 Pro 5G, Realme 9 Pro 5G, Realme 9 Pro 5G, Realme 9i 5G, इनी डिवाइसे के अंदर आप लोगों को जो Realme Wi-Fi 500 का update है Realme की number series के अंदर देखने को मिलेगा and Realme की जो other series जाजेगी Realme की C-3, Realme की Narzo series की बात करें तो Realme Narzo 60X, Realme Narzo 60 Pro, Realme Narzo 65G, Realme Narzo 50 Pro, 5G, Realme C55, Realme C53, Realme Narzo N55, Narzo N53, Realme C53 India and Realme C51 तो इन्ही Realme के devices में आप लोगो Realme Wi-Fi 500 का जो update है वो Realme release करेगा अब उन devices की बात करें जिनमें आपको Android 14, Realme Wi-Fi 500 का update नहीं मिलेगा तो इनमें रहे Realme GT Master Edition, Realme GT 5G, Realme GT Neo 2, Realme 8 Pro, Realme 8 4G, Realme 8 5G, Realme 8S 5G, Realme 8i, Realme 9i, 4G, Realme 9 5G Speed Edition, Realme XN Pro, Realme XN Max and Realme X7 तो इन devices के अंदर आप लोगो Realme Wi-Fi 500 का जो update है वो नहीं मिलेगा और इससे पहले मैंने आपको जो list बताई उनमें आपको जो update है, Realme UI 5.0 का वो Realme release करेगा वेल ये तो बात हो गई Realme UI 5.0 और Android 14 के software update के वारे में कि Realme के किन-किन phone के अंदर जो update है वो देखने को मिलेगा लेकिन softy update के सासा जो system apps है इनको update करना भी बहुत ज़्यादा important है और इनको update करने के बाद ही आप लोग काफी सारे features को पहले से ही अपने phone में install कर सकते हो इसके लिए आप लोगों को नीचे description में Realme system apps update इस telegram channel का link मिलेगा जाकर के join कर लें आप लोगों भी चेक कर लें यह आप लोगों को official channel देखने को मिलता है यहाँ पर सावी जो Android 14 और Realme Wi-Fi 5.0 कलर्वास फोर्डिंग की जितनी भी system apps के update है वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे तो यहाँ पर जाकर के आप लोग system apps को update कर सकते हो अपडेट करने के बाद जो नए नए फीचर है उनको आप लोग अपने किसी भी realme oppo oneplus phone के अंदर install कर सकते हो पर इतना इस वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को like कर देना चाल को subscribe कर लो और हम मिलेंगे नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए के लिए कुछ के लिए कुछ कर दो अपने कर दो फीडियोर वीडियोर अवीडियो में अवीडियोर अगर अब वीडियोर अगरेवाल का प्योर अपने हम बाद अ.